नबश्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आपको अपने मई के राशी फल में जिसमें आज हम बात करेंगे कुम राशी वालों का कैसा रहेगा मई का महीना आगे बढ़ने से पहले आप सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज दोनों कर दीजेगा कुम राशी वालों के अच्छा कहां दा सकता है जोरान आपको अनुकुलता मिलेगी जीवन साथी के साथ सम्मंद भी आपके अच्छे होंगे पहले कि अपेशा समय में सुधार होने जा रहा है जिससे आपकी आर्थिक इस्टेटी भी काफी मजबूत होती भी दिखाई देगी कहीं से रुगे व पार करते हैं तो प्रतेक निंडे में आपको साज़ेदार में परामर्श लेना आवशक है नौकरिपेशा के लिए भी यह मेना अनुकूल थोड़ा सा नहीं कहा जा सकता थोड़े से अपने डाउन उन्हें देखने को मिलेंगे इस महा में आपको कार्वे करते समय बहुत सा परिश्रम के अनुचार आपको फलके प्राप्ति होगी इस महां उने वाली परिक्षव में अर्थिक परिश्रम आपको करना पर सकता है इस महां के उत्राद में आपके लिए समय अधिक अच्छा है पुड़वार्थ की मुकाबले इस दोर आपको कम प्रासों से अच्छे परिणाम मिलेंगे उत्राद में लेकिन पुड़वाद में अर्थिक परिश्रम करने की इस्तिव रहेगी उत्राद और यह शुरू के बंदरा दिन और आस्ट के बंदरा दिन चनिका गोचर आपके प्राक्रम को बढ़ाएगा तता शत्रों पर विजय दिलाएगा पिछले चलना होगा तो दोस्तों अगर आप मुझसे कॉंटेक करना चाहते हैं तो आपके सामने जो स्क्रोल बार चल रही है नीचे निज्टेकर से चल रहा है उस पर मेरे वाट्चेप के नमबर्स आ रहे हैं आप उससे मुझसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं आज के लिए सिर्फ इतना ही डेली की राशिफल और पामिस्टेक की वीडियोज में अपलोड करता रहता हूँ पिलीज आपने ज़रूर देखा करिए और चैनल को ऐसा ही अपना प्यार देते रहा करिए तेकने के लिए धन्यवाद